नमस्कार, मैं सुनी गौतम, gauttam concept पर आपका स्वागत करता हूं और आज मैं आपके लेकर आया हूं एक बहुत इंपॉर्टेंट current affairs. दोस्तों, अभी हाल ही में हरियाणा विधानसभा ने एक बिल पास किया है जिसके अनुसार प्राइवेट नौकरियों में 75% हरियाणा के निवासियों को या स्थानीय निवासियों को आरक्षण दिया जाएगा। कुछ दिनों में दोस्तों यह एक्ट बनने वाला है, लेकिन साथ में ही अब इसका विरोध भी होना शुरू हो गया है। आखिर उसका कारण क्या है? जहाँ पर युवा को खुश होना चाहिए, कई युवा इससे काफ़ी दुखी भी हैं। तो इसी के बारे में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि टाइम पर आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथियों, अभी हाल ही में हरियाणा सरकार ने हरियाणा की विधानसभा में एक बिल पास किया है जिसके अनुसार प्राइवेट नौकरियों के अंदर 75% आरक्षण स्थानीय निवासियों को दिया जाएगा। मतलब कि जो हरियाणा के रहने वाले हैं उनको 75% आरक्षण प्राइवेट नौकरियों में दिया जाएगा। साथियों, वैसे तो ये एक अच्छी बात है कि हमारे युवाओं को रोजगार मिलेगा, लेकिन साथ में इसके कई नेगेटिव पॉइंट भी हैं। सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि यह जो नियम है ये किस किस पर लागू होगा। देखिए, कोई भी फैक्ट्री है, कंपनी है, फर्म है जिसमें कम से कम 10 कर्मचारी कार्य करते हैं, यह रूल उन पर लागू होगा। दूसरा दोस्तों, जो पहले से लगे हुए हैं, दूसरे राज्यों से आकर मान लीजिए हरियाणा में जो भी लगे हुए हैं, उन पर यह नियम लागू नहीं होगा। तीसरा दोस्तों, इसमें एक स्लैब रखी गई है। यह नियम 50,000 मासिक वेतन से कम वाली नौकरियों पर ही लागू होगा और अभी यह आरक्षण सिर्फ 10 साल के लिए दिया गया है। इसके अलावा इसमें एक नियम और है कि एक डिस्ट्रिक्ट से या एक जिले से अधिकतम 10% लोगों को ही रखा जा सकता है, मतलब कि 10% लोगों को ही नौकरी दी जा सकती है। तो साथियों, अब बात करते हैं इस बिल के पॉजिटिव पॉइंट की। देखिए साथियों, इससे जो सबसे बड़ा फायदा होगा वो ये होगा कि जो हमारे हरियाणा वाले हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियां अपने हरियाणा में ही मिल पाएंगी, उनको दूसरी स्टेट में नहीं भटकना पड़ेगा। इस जो reservation का सबसे बड़ा फायदा होगा वो यही होगा कि हमारे युवाओं को बाहर ज़्यादा नहीं भटकना पड़ेगा, उनको अपने घर में ही नौकरी मिल जाएगी। एक दोस्तों इसका सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट ये है। दूसरा फ्रेंड्स, इसका जो पॉजिटिव पॉइंट है वो ये है कि देखिए, जैसे कि आपको पता है यूपी बिहार से हज़ारों लड़के लड़की गुड़गांव में या गुरुग्राम में जॉब करने के लिए आते हैं, ठीक है, और वो कम सैलरी पर ही काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। जबकि हमारे जो हरियाणा वाले हैं उनकी जो डिमांड रहती है वो ज़्यादा पैसों की रहती है या ज़्यादा सैलरी की रहती है। अब कंपनी क्या करेंगी, जो कम पैसों में काम करने के लिए तैयार है वो उसको ही लेंगी। तो इसलिए साथियों, यूपी और बिहार के बच्चों को ज़्यादा चांस मिलता है, हमारे बच्चे पीछे रह जाते हैं। दूसरा इसका पॉजिटिव पॉइंट ये है कि हमारे बच्चों को ही प्रोत्साहन मिलेगा।
लेकिन क्योंकि अब इसका विरोध भी स्टार्ट हो गया है तो उसकी वजह भी जायज़ है। अब हम बात करते हैं इसके नेगेटिव पॉइंट की। कई लोगों का मानना है कि ये आर्टिकल 16 का उल्लंघन है। कई लोग दोस्तों ये भी तर्क दे रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट ने 50% आरक्षण की जो एक लिमिट रखी हुई है, ठीक है, ये उसका भी उल्लंघन है। वहीं पर इसके पक्ष में ये दलील दी गई है कि जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है जिसके अनुसार 50% से ज़्यादा आरक्षण नहीं दिया जा सकता, वो सिर्फ सरकारी नौकरियों तक है। तो फ्रेंड्स, अब इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या पड़ेगा? देखिए, अब हमारे यहाँ पे इंडिया के अंदर गिने चुने ही IT hub हैं। अगर हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में सिर्फ एक ही IT hub है, वो है आपका गुरुग्राम, ठीक है। लेकिन पूरे देश की बात करें दोस्तों तो जो सबसे बड़ा IT hub है वो है बेंगलोर। हरियाणा के कई हजार लड़के लड़की इस समय बेंगलोर में अच्छे पैकेज पर जॉब कर रहे हैं। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, IT हुई या फिर इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन हुई या फिर आपकी कंप्यूटर साइंस हुई, इनसे जो बच्चे बीटेक करते हैं, इंजीनियर बनते हैं, वो लगभग गुड़गांव के बाद काम मूव करते हैं, आपका बेंगलोर मूव करते हैं अच्छी सैलरी के लिए, या फिर स्टार्टिंग के लिए वो बेंगलोर जाके ट्राई करते हैं। ये रूल बनने के बाद कल को दूसरे स्टेट भी ये रूल बना देंगे अपने अपने अकॉर्डिंग, ठीक है दोस्तों। वो अपने जो लोकल लोग हैं, लोकल बच्चे हैं, उनको ही आरक्षण का बिल बना देंगे। ये बिल अगर पूरे भारत में ऐसे चल पड़ा तो दोस्तों फिर हमारे बच्चों को जॉब कहाँ मिलेगी? जो हमारे बच्चे इंजीनियरिंग फील्ड से जुड़े हुए हैं, ठीक है, सबकी जरूरत तो गुरुग्राम नहीं पूरी कर सकता, तो वो काम करते हैं आपका बेंगलोर, क्योंकि वहाँ पे कई हज़ार कंपनियाँ हैं। अगर दोस्तों कर्नाटक भी यही रूल बना देगा तो हमारे बच्चों को नौकरी कहाँ से मिलेंगी, ठीक है। तो कुल मिलाकर इसका विरोध भी अब स्टार्ट हो गया है। और सही बताऊं तो यह देश की एकता और अखंडता के लिए खतरा है, क्योंकि इससे पहले आंध्र प्रदेश ने ऐसा ही रूल पास किया था। तो फ्रेंड्स, ये देश की एकता और अखंडता के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आने वाले समय में प्रॉब्लम और बढ़ जाएंगी। जब सभी राज्य ऐसा करेंगे तो फिर जो कुछ स्पेशल फील्ड होती हैं, ठीक है, तो वो बच्चे बेरोजगारी रह जाएंगे, उनको जॉब नहीं मिलेंगी। इससे एक अनिश्चितता का माहौल खड़ा हो जाएगा, मतलब कि अनसर्टेनिटी का माहौल खड़ा हो जाएगा और दोस्तों एक अफरा तफरी सी मच जाएगी, जो देश की इंटीग्रिटी के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। इसके बारे में फ्रेंड्स आप लोग क्या सोचते हैं कि ये ठीक है या फिर ये गलत है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.